वेल्कम बेक टू बेख टू बेख टू फामिली ऑफिशियल यूटुब चैनल आज की इस वीडियो में गई जो इंगलेंड विमन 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 के बीच में होने वाला है काफी सॉलिड मैच होगा जैसा हमने देखा पहला मैच काफी शांदार गया इडिया ने अच्छा अच्छा सा टोटल को चेस किया और बॉलिंग भी काफी अच्छी गी बात करेंगे इस मैच की तो साले पांच विजे मैच होगा यानि पांच विजे टॉस हो जाएगा वेण्यू के जिस करेंगा सेंट लॉरेंस ग्राउंड केंटरबरी बात करें इस वेण्यू पे मैच यहां पर कब हुआ था दोजार एकिस में इंग्लेंड विमेंस वर्स न्यूजीलेंड विमेंस का मतब तीन मैच हुए थे उस टाइम तो उस मैच के हम बात करतें हैं लास्ट मैच की ताम हमने क्या देखा था उस मैच में नौ विगट मिले थे पेसर्स को छे विगट म मैच में काम में याती है मेरी सबसे राइड आम फास्ट बोलस वास्व मेडियम लैक्स्पिनर राइड आम ऑपरिक्स्पिनर उसके बाद लास्ट में लेफट आम उट्रडॉडॉक्स बैस बात करते हैं यहां से हैंट टूईट की जब दूनों टीम आपस किलती तो अब इं चेंजस नहीं लग रहे हैं कुछ होने चाहिए इंडिया के में यहां से जो इंग्लेंड की डिया में यह कुछ चेंजस कर सकती हैं प्लेंग 11 की तरफ देख लेते हैं यहां से MLM open करती है टेमी ब्यूमान के साथ उसका सोफिय डंकली ऐले से केपसी डैनी वेर्ट एमी जोंस एडियार सोफिय क्लिस्टन चारली डीन केट क्रॉस इसी वांग एक चेंज क्या हो सकता है इसी वांग की जगह यहां से बैल आ सकती है या तो फिर अगर उन्हें एक ए यहां से इंडिया की तो इंडिया का मुझे नहीं लग रहा है कुछ चेंजिस इंडिया को करने चाहिए बिकॉज सौटेट है काम लास मैच अकॉर्डिंग चूलन गुस्वाम यह एफेक्ट था जो टीम ने इतना अच्छा पर्फॉर्मेंस किया हमारी बात करते हैं जहां से रिसेंट फॉर्म की बहुत जरूरी यह सेक्शन आपकी बात कर लेते हैं जहां से इंडिया का ठीक है शुरू करते हैं ॥ा जहां मैं किया यह एक। तो 52 किया ODI में, 6 किया, 123 किया, 35 किया, फिर 10 रन, 30 रन, 71 रन, 4 रन, 94 नोट आउट और यहां से 6 रन किया है, तो यह recent form है, more than decent कह सकने इसको, शेफाली वर्मार देखो, यहां से 51 किया, फिर 0 किया, फिर 9 किया, फिर 0 किया, फिर 12 किया, यहां से 42 किया था, यह बांगलादेश क किया था, 53 किया, फिर 35 किया था, यह श्रीलंका कि बांगलादेश की किया, फिर 11 रन, 79 किया, बांगलादेश की सामने, इससे आपको एक आइडिया मिने किया, कि जब अगलादेश के साथ, तब यहां पर score किस तरीके का होता है, 0-9-0-12, जब वीक टीम के सामने किया, तो 42 क तो इससे आपको थोड़ा सा आइडिया देना चाहरा हूं हाला कि प्लेयर हाईली ते यहां से हमारी टीम के साथ में हैं यहां से गई शबी ने नहीं मेंगना की बात करें चार किया है 49 किया फिर 61 किया है ठीक है यह इनका रिसेंट फॉम है शर्मा जी की बात करें तो भाई देखो बहुत talented प्लेयर है बैटिंग बॉलिंग कही ना कही से आपको दे देती है तो यह आप देख सकते हूं 9, 1, 1, 21, 22, 40, 1, फिर 5, 1, 15, 15, va, 20, 2, 1, 2, 20, 2, 2, 20, 4, 1, 20, 10, 20, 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 20Ş, 20 बात करें ताणिया बातिया बाती है तो जिएग बैटिंग निचा रिसेंट नहीं मिलेह यह guys इनका recent form है ODIs के अंदर यहां से guys पूजा वस्त्रागर को देखो 67 की एनोने पाकिस्तान की अगेंस्ट फिर 4 विकेट निकाले न्यूजिलेंड की अगेंस्ट फिर 6 प्लस 1 विकेट निकाले इंगलेंड की अगेंस्ट यह ध्यान रखना कलिंग लेंड के साथ ही है 34 प्लस 2 विकेट निकाले ऑस्ट्रीलेंड के अगेंस्ट जिसने 34 किया 2 विकेट नकाले तो आप समझ सकते हो छंता अची कासी है पुजा वस्त्रागर में फिर 30 प्लस 2 विकेट की है फिर यहां से 3 किया बाई बैटिग भी विए बजाने का retire, पॉआ रहा रहांगे, इक नहीं केले यहां है फिर यहां प्लस भी़के अगेंस्ट मंगलदेश, वीक टीम के सामने फिर यहां से wicketless यह इनका recent form है रेनुका सिंग ठाकुर की बात करें तो एक wicket, दो wicket, तीन wicket, चार wicket और wicketless, यह गाइस जो दो, तीन, चार है यह गाइस श्रीलंका के against जोन निकाले थे हालाग यह highly talented player है उस्ट्रिलिया के against भी इनों common wealth में निकाले थे तो यह guys इनका recent form है और जैसा मैं आपको squad बता चुका हूँ कि highly underrated player है यह तो यह चीज भी आपको ध्यान रखनी है ठीक है यहां से guys बात करते हैं राजिश्वरी काईकोर्ड की यहां से guys हम बात करते हैं राजिश्वरी काईकोर्ड की, sorry for the disturbance एक wicket लिया है से कहता आता हूँ के राजिश्वरी काईकोर्ड जो है especially second inning में जो क्या कहते है internationally यानि बाहर खेलती है foreign countries में तो अच्छा खासा कर लेती है तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है राजिश्वरी काईकोर्ड के बारे में यहां से का इस बात करते हैं तो इन्होंने दो रन किये थे England के अगेंस्ट फिर 34 किया विगेटलेस गई श्रीलंका के अगेंस्ट फिर विगेटलेस गई श्रीलंका के अगेंस्ट फिर एक किया एक विगेट निकाला श्रीलंका के अगेंस्ट बात करें बाई किस तरीके का टेलेंट है हाला कि हेम लता हो गई किरन नाफ गिरे हो गई शब इने नहीं मेगना हो गई इन सबने रेलवेस के लिए काफी अच्छा किया है जो स्टेट लेविल पर होता है हमारे यह तो इसलिए इनको मौका मिला है टीम में इंटरनेशनली तो देखते ह या पर किस तरीका परफॉर्मस करती है बात करने सिम्रल दिल बहाद्दूर की तो रीसेंटली देखो इन्होंने एक मैच खेला था विएटलेस गहीं थी फॉर्म की बात करने तो कैस यहां से एक ओड़ इन्होंने खेला था छैटीट्वैंट एक विएट निकाला है तो मतल की तो कोई जरूवत है नहीं जिनको स्टैट्स की कोई जरूवत है इतनी ज्यादा टैलेंटेड प्लेयर है और हर कोई जानता है इनको लेकिन यहां पर हम फॉर्म की बात कर लेते हैं तो देखो तीन विगेट निकाले फिर दो विगेट फिर तीन विगेट फिर विगेट फिर दो विगेट एक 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 है रिसेंटली और दोनों ही बार अटकी है ओडियाई में जैमी लेकिन जैमी भी हाइली टेलेंटेड हीटार यार इस्पेशली जैमी प्लस कॉर अगर पार्टनर्शिप बन जाती है ना तो बहुत ही मुश्किल है किसी को आउट करना यहां से इंग्लेंड के फॉर्म की बात करने ने रिसेंटली ओडियाई में कैसा किया है अगर संग में खेला है थोड़ा बहुत तो वो भी बता दूँगा प्लस जो बता रहा हूँ वो बहुत इंपोर्टन्ट है तो सुनो अच्छे से बात करें टैमी भी मॉंट की तो रिसे गाल में थो बहुत रिसेंट सुनों के प्लेइल है थीर सीरीज रही है हाईंस पे माजम हि सुनों ही मैच में लेकिन दंगली की Mission काफी अच्छी है कह सकते हैं वी आपश प्लेयर सेरीज रहे ही हाईय स्कूर रहे है तीनों ही मैच मिलागे लेकिन लेकिन डंकली की प्रॉब्लम है, छोटी सी जो मैं कहता हूँ, वही स्मृती मंदाना की प्रॉब्लम है, लेकिन वह दस में से चार बार ही होती है, बागी टाइम ये लोग अच्छा कहर लीती है, अगर थोड़ा और अपना गेम इंप्रूफ कर ले तो और अच्छी बात है, स इसलिए मैंने दस में से चार बार कहा है, बात करें यहां से लॉरिन बैल की, तो रिसेंटली देखो उडियाई खेला है, एक विगेट निकाला, फिर विगेट लेस कहीं अगेंस सौथ अफरीका, बात करें सोफी एक लिस्टन की, यहां से देखो फिरसे लिखा हुआ हुआ जानते हो, इनकी लाइफ का बैस्ट हुआ था, और किस के सामने आया था, सौथ एफरीका जैसी स्ट्रॉंग टीम के सामने, अब आप समझ सकते हो, फिर एक विगेट फिर दो विगेट, बात करें माया बाउचर की, तो इन्होंने ODI रिसेंटली खेला ही नहीं है, अमी जोन की बात करें यहां से कहाजेते हो 53 किया 10 किया 1 गया 21 किया 28 किया DOS किया 9 किया यह इन little क्लिव करेंट कि नहीं चेहर थेल्ड नहीं चुम शलना भी हूब रेंट की जिर्वक ही नो बचा रहें आज करने की बात करें मेरी फेवरेट प्लेयर है बाई क्रोसी फोड़कास भी चला दिये एक नो बॉल मैं देखता हूँ वो यहां से देखो 27 प्लस विगेट लेस 6 प्लस एक विगेट फिर इंडिया के एक विगेट निकाला रहे है नों ने फिर यहां से रिसेंट फॉर्म में 3 विगे 65 प्लस 3 विगेट निकाले बहुत सॉलिट फॉर्म में MLM बैटिंग से तो अच्छी कासी हिटर है ही है टेक्निकली भी अच्छा खेल लेती है समहल के भी खेल लेती है लंबा भी खेल लेती है और बोलिंग तो कराई लेती है बात करें यहां से फ्रेया डेवेस की तो रीसे जिन पर कोई नजर नहीं मारेगा समॉल लीग में आप इन पर नजर मार सकते हो आप एक तरफा भी जीट सकते हो बात करें इसी वहां की वहांगी भी गाईस मेरी फेवरिट प्लेयर है प्रॉर्ट टैलेंटेट प्लेयर है यार यह यह भी रीसेंट फॉर्म देखो तीन वि च्वbon 14 नोट आउट 8 नोट देट स्नौ टाउट यह इनका रीसेट फॉर्म है बात करें इस यहां से चाली जीन की चालो दीन चाली डीन कुछ भी उर्म देखते हैं पहले मैंच में विकट Means गहीं फिर इकवीट निकाले फिर इंडिया केईस चार्री निकाले बा सबसके हुए तो को सोच सेंए हर लोग सोचे ते다면 मुझे जच करते थे कि यार समस्सेटिन को लेता था जबकि पब्लिक अवाइट कर रही है, मैं Captain Vice Captain CP देता तो भाई इसलिए तो देता था, क्योंकि मैंने इनको देखा हुआ है, खेलते हुए, अब आप खुद देख लो, इनका recent form कैसा है, तो इसलिए देता था, वो क्या 100 ball काफी short format हो जाता है, ठीक है, बात करने का इस आज का जो वेन्यू रहेगा, यह तो हो गया, बिल्कुल recent form जो मैंने आपको बताया, ODI's में plus against चीज जाथ, लेकिन इसमें एक form missing था, जो कि last match का record है, तो वो हम देख लेते हैं, यहां से, last match क्या हुआ था, इंडिया ने बोलिंग चूस करी थी, इंग्लेंड ने 222 बढ़ाय थे, साथ विगेट के नुकसान पर, यहां से एड टॉप स्कोरर उस मैच में कौन थे, special players, ADR ने 50 runs किया थे, Danny Vett ने 43 किया था, दीपती शेर्पा ने 2 विगेट लिये थे, पहली पारी में, चूनल गोस्वामी ने 1 विगेट लिया था, यहां से जो इंग्लेंड की टेम है, उसक से थोड़ा थोड़ा कॉंट्रिबूशन दिया था, सोफियर अग्ली ने भी 20-25 रन का कॉंट्रिबूशन दिया था, उसके बाद हम बात करें, इंडिया ने यहां से आप देख सकते हो, सिर्फ तीन विगेट के नुकसान पर, जीत हासल करी, विकॉज मंधना यहां आप 91 कर जो आज का जो वैन्यों इस पर देखो, सबसे बहुता हो, जैसा मैं ने उपर बताया कि तीन में से इंग्लेंड ने दो मैच यहां पर जीते हैं, तो जो एक मैच आ रहे थे, वो कैसा आ रहे थे, आप देखो, यहां पर पूरे कॉलैप्स हो गये थे, 75 रन पे, किसके सामने और यहां पर जो विनिंग हासिल की, वो देखो, इंग्लेंड ने दो सो रन से हासिल की, फिर दूसरी विनिंग साथ विकेट से हासिल की, तो बहुत बड़ी बात है, अच्छा गासा किया है, बात करें टैमी विमॉंट की, तो जैसा मैंने लास्ट मैस पे बोला था, चलो भ इसे फेनियू पर आप देखो, 102 किया, फिर 4 अ कीया, फिर 105 किया, चेसिंग के टाया, तो यहां पर एमी चोंस ने 60 किया है, केट क्रॉस ने तीन विकेट लिया, पर एक विकेट लिया, दूसरे बैस में, अब यहां से कैस जो अधर, इंग्लेंड के बोलन उन्स ने है, जो क यहां से सोफी एकलिस्टन ने देखो पहली पारी में एक फ़िट निकाला फिर दूसरी पारी में दूसरी पारी में बात करते हैं यह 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 कुछ प्लेस का वैलियू फॉर्म इस पर ध्यान दीजेगा बाकी मैंने जो आपको एक-वैट स्पेशल और रिसेंट फॉर्म समझाया है इस पे तो आप बिल्कुली बिल्कुल धिहान दीजेगा ठीक है इसको बिल्कुल मिस्स मत करीगा यहां से आपको बता दूँ एक सेक्शन में आपको बताना भूल गया हूँ हाँ तो यह था वो सेक्शन जो प्लेस मुझे लग रहा हाला कि मुझे नहीं लग रहा है शेफाली का इतना होप है बिकास मैंने आपको यहां पर भी बताया हूँ है क्लियरली बताया और लास्वेंच में भी यही बोला था लोग ले गया थे शेफाली वर्मा को स्मॉल लेक्स में एक बहुत बड़ा चैनल पांस साथ लाग सब्स उसके बाद जीरो नाइन जीरो बाराज फिर यहां से त्रेपन एक बार तो मतलब एक कह सकते हैं जल्दी पस जाती है प्लियर तो इसलिए मैंने यहां से शेफाली वर्मा को ड्रॉप किया था और आपको भी बताया था बागी इसलिए मैंने आज यहां पर लेका वह सब्सक्राइब कर सकते हैं जूलन को सब्सक्राइब काफी इकनॉमिकल गई दस ओवर देगे 16 अरण देगे दस ओवर डाले इसी वांग खेलती है तो और यहां से माईया बाउचर खेलती है तो वाउचर है जो कि बेटिंग मॉलिंग दोनों कर लेती है जरूरी नहीं कि इड्वाइस बताई उस पर ध्यान दीजेगा और यहां से जो है लास मैच के स्कोरकार्ट की तरफ भी बार नजर मार लीजेगा अच्छा कासा आप कर सकते हैं इस मैच में बाकी जो भी आपकी कॉस्टिंस हो इस मैच से रिलिटेट पर्टिकुलर आप इस वीडियो को आई डब्लू एस बेफ्टी प्रिव्यू जब आप यह सच करों तो आपको पर इस चैनल मिल जाएगा 98 सब्सक्राइबर से यह हमारा चैनल है तो आप इसको जागे जोईन कर सकते हो ठीक है